प्यारे बच्चों, आज की इस वीडियो में देखेंगे एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका 2024-25 की आपकी न्यू बुक है, कक्षा सात, विषय सामाजिक विज्ञान। तो चलिए देखते हैं, यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे आपके पूरे जो पाठों की जो है नाम दिए हुए हैं। तो आज की इस वीडियो में देखेंगे सामाजिक एवं राजनैतिक जीवन। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला आता है आपका अध्याय एक। अध्याय एक में है समानता। पहला क्वेश्चन है, मध्याह्न भोजन योजना का प्रारंभ सर्वप्रथम किस राज्य से किया गया? तो आपका उत्तर हो जाएगा बी नंबर तमिलनाडु से। इसके बाद दूसरे में हमारे लोकतंत्र की प्रमुख विशेषता है, तो आपका उत्तर हो जाएगा बी नंबर समानता। इसके बाद आता है आपका तीसरे में है समानता स्थापित करने के लिए संविधान में स्थापित प्रावधानों से सम्मिलित नहीं है, तो आपका जो है उत्तर में हो जाएगा सी नंबर, हर व्यक्ति सार्वजनिक स्थलों पर नहीं जा सकता। चौथे में है समाज में दिव्यांगजनों की भागीदारी बनाना सरकार का दायित्व है, तो आपका सही उत्तर हो जाएगा बी नंबर। बी नंबर कथन एक, दो एवं कथन तीन। इसके बाद जो है आपका नेक्स्ट आता है पांचवें में है अफ्रीकी अमेरिकनों के साथ असमानता को लेकर एक विशाल आंदोलन प्रारंभ हुआ जिससे कहा गया, तो आपका उत्तर हो जाएगा ए नंबर नागरिक अधिकार आंदोलन। इसके बाद नेक्स्ट आता है आपका रिक्त स्थानों वाले प्रश्न, तो आपको ए नंबर में भरना है अफ्रीकी, अफ्रीकी अमेरिकन, दूसरे में भरना है आपको अस्पृश्यता, तीसरे में भरना है आपको लोकतंत्र और चौथे में भरना है आपको व्यक्तियों। तो आप इस तरह से भर लीजिएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका प्रश्न क्रमांक सात में है ऐसे दो देशों के नाम बताइए जहां असमानता के लिए संघर्ष हुआ। आपको उत्तर में लिखना है भारतीय लोकतंत्र एवं संयुक्त राज्य अमेरिका में जहां समानता के लिए संघर्ष हो रहा है। इसके बाद आठवां आता है संविधान किसे कहते हैं। आपको उत्तर में लिखना है संविधान वह दस्तावेज है जिसमें देश की जनता व सरकार द्वारा पालन किए जाने वाले नियमों और अधिनियमों को निरूपित किया गया है। तो आपको इस तरह करना है। इसके बाद आता है आपका प्रश्न क्रमांक नौवां। नौवां में है सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार का क्या आशय है। आपको उत्तर में लिखना है सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार का आशय वयस्कों को मत देने का अधिकार है, चाहे उनका धर्म कोई भी हो, शिक्षा का स्तर या जाति कुछ भी हो, वे गरीब हो या अमीर हो। इसके बाद नेक्स्ट है आपका दसवें में है भारतीय संविधान के अनुच्छेद पंद्रह के प्रावधानों को लिखिए। आपको उत्तर में लिखना है अनुच्छेद पंद्रह के प्रावधान राज्य किसी भी नागरिक के विरुद्ध केवल धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान या इनमें से किसी के आधार पर भेदभाव नहीं करेगा। इसके बाद आता है आपका ग्यारह में है समानता के अधिकार सरकार द्वारा किस प्रकार लागू किए गए हैं। आपको उत्तर में लिखना है समानता के अधिकार को दो तरह से लागू किया है। पहला है कानून के द्वारा, दूसरा है सरकार की योजना व कार्यक्रमों द्वारा सुविधाहीन समाजों की मदद करके।
इसके बाद बारहवीं में है मध्याह्न भोजन कार्यक्रम से क्या लाभ हुए, कोई तीन लाभ लिखिए। तो आपका पहला लाभ है स्कूल में सभी जातियों के बच्चे साथ साथ भोजन करते हैं। दूसरे में इस कार्यक्रम से महिलाओं को रोजगार मिला। तीसरा है इस कार्यक्रम में निर्धन विद्यार्थियों की भूख मिटाने में सहायता की है। तो आपको इस तरह करना है। इसके बाद नेक्स्ट आता है आपका प्रश्न क्रमांक तेरह। तेरह में है नागरिक अधिकार आंदोलन क्या था? आपको उत्तर में लिखना है रोजा पार्क्स एक अफ्रीकी अमेरिकन महिला ने मोरे महिला ने गोरे व्यक्ति को सीट देने से मना कर दिया। उस दिन उनके इनकार से अफ्रीकी अमेरिकनों के साथ असमानता को लेकर एक विशाल आंदोलन प्रारंभ हो गया, जो नागरिक अधिकार आंदोलन कहलाया। इसके बाद चौदह में है प्रजातंत्री समाज में समानता स्थापित करने में क्या क्या कठिनाई आ रही है? आपको उत्तर में लिखना है प्रजातंत्री समाज में समानता स्थापित करने में जाति, धर्म, अपंगता, आर्थिक स्थिति और महिला होने के आधार पर लोगों से असमानता का व्यवहार आदि कठिनाइयाँ आ रही हैं। इसके बाद नेक्स्ट आता है आपका पंद्रह में है अफ्रीकी अमेरिकनों को नागरिक अधिकार आंदोलन क्यों चलाना पड़ा? तो आपको उत्तर में लिखना है रोजा पार्क्स एक अफ्रीकी अमेरिकन महिला थी। एक दिसंबर 1955 को दिन भर काम करके थक जाने के बाद बस में उन्होंने अपनी सीट एक गोरे व्यक्ति को देने से मना कर दिया। उस दिन उनके इनकार से अफ्रीकी अमेरिकनों के साथ असमानता को लेकर विशाल आंदोलन प्रारंभ हो गया, जो नागरिक अधिकार आंदोलन कहलाया। इसके बाद सोलह में है, क्या आपकी कक्षा में कोई दिव्यांग छात्र अध्ययन करता है? आप उसकी मदद किस प्रकार कर सकते हैं? तो आपको उत्तर में लिखना है, यदि यदि मेरी कक्षा में कोई दिव्यांग छात्र अध्ययन करता है तो मैं उसकी मदद स्कूल आने जाने, पढ़ाई, खेलकूद एवं उसकी आवश्यक सामग्री ले जाने में करता। मैं उस दिव्यांग छात्र को सबसे अच्छा दोस्त बनाकर रखूँगा और उसे कोई परेशान करेगा तो मैं उसकी उस समय मदद करता रहूँगा। इस तरह करना है। इसके बाद आपका लास्ट क्वेश्चन, यहाँ पे हमारी वीडियो कंप्लीट होती है। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो।